है Yo आम कि इसके डिशने को बोला क्या सद्ध्र है किरा क्या काम है सब मैंने गजेंडरी की बारे में आपको बताया था ना तब आपने कहा कि आप उससे जान्ती नहीं उसके बाद हाउसपिटल में जा कर उन्हें देखकर आया तो क्या हुआ नहीं कुछ नहीं सर अगर मैं गजेंद्र के साथ रहता तो सारी बातें सुनकर आपको पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन दे देता इंसान कोई भी काम करें लेकिन अपने फाइदे के लिए ऐसा आप ही ने कहा था ना सर इसलिए वैसे आप खोदी समझदार हैं सर जरा सोच कर देखिए थैंक यू सर चलता हूं सर बच्चे जी सर लास्ट है ये समझ गया सर मैं वैसा लड़का नहीं हो चलता हूं सर भाई मुझे सिर्फ दो दिन का टाइम दो भाई माल समय तुसे आप के सामने लाओंगा दो दिन देने का भी टाइम नहीं है मेरे पास अब जिन्दगी और मौत का सवाल है भाई भाई मुझे मेरी कसम भाई उसे छोड़ूंगा नहीं भाई हेलो बस बस हेलमेट पाइन के रख्यों तुम्हें दिखाई नहीं दे रहा है हेलमेट के उपर गलास है उसे नीचे के ग्रेव पैसा दिखाई है दे रहा है एक बार गुम हो जाने पे दुबारा नहीं मिलता है आद रखना इसे रखो शक्ति के यहाँ डाका डालते समय यह बहुत काम आएंगे यार तु इतना सारा पैसा लेकिया है कहां से लाया यार तेरी नानी की सास शक्ति बेल ने दिया है क्या उसके यहाँ डाका डालने के लिए उसने ही पैसा दिया सुनो चार चाय लेकराना यार तुम मुझे बहुत कंफ्यूस कर रहे हो मैंने गजेंद्र की पोल खोली इसलिए उसने मुझे ये टिप दे दी देखा जानी एक information के बदली इतने सारे note सच का है किसीने बड़े लोग बड़े ही होते हैं सुनो वो वक्त के साथ चलता है अपना काम पूरा करने के लिए वो कुछ भी कर सकता है उसके साथ रहकर तुम्हे कुछ करना ऐसा कहा था ना वो काम कहां तक पहुंचा हम् उसके लिए एक तीर छोड़ कर आया हूँ क्या है सर आपने एक छोटी सी बात बताने पर पर मुझे बहुत पैसो की मदद की सोच रहे होंगे ऐसा क्यों बोल रहा हूँ गजेंद्र को ही रास्ते से हटा देंगे तो आपकी रास्ते का काटा हट जाएगा अगर ये सोच रहे हैं तो आप गलत सोच रहे हो सर जहां तक मैं जानता हूँ गजेंद्र का बहुत बड़ा गैंग है उस गैंग में कौन-कौन है इस बात का पता लगाने से पहले वो लोग आपका स्केच बना कर अपना ही खेल-खेल कर निकल सकते हैं खेर छोड़िये सर बड़े लोगों की बड़ी बाते हैं यहां आकर डाका भी डाला जाए तो वो बाहर नहीं जा सकते हैं बिल बहुत ही छोटा जो है आगे आप समझदार एंस है चलता हूँ उसके खजाने को खाली करने का आइडिया तुझसे मंगा तो तुने उसे हमें इस दुनिया से उठाने का आइडिया दे दिया हैं जॉनी भाई अभी से आपका दिल इतना तेजी से क्यों धड़ग रहा है उसके दिल में मुझे मेरा विश्वास जमाना है अगर मेरा कैलकुलेशन सही निशाने पर बैठा तो कुछी देर में मेरे पास उसका कॉल आएगा वर्क आउट हो गया शक्तिवेल तुझ जल्दी नहीं मरेगा समझा हलो बच्चे कौन मैं हूँ बेटा शक्तिवेल सर सर नमस्ते सर तुमने बताया तो मेरे खलाब कोई स्केश बना रहे है वही सर गजेंद्र तुमने कहा था उसके साथ कोई है कौन है वह बेटा सर उनके साथ पूरी टीम है सर मुझे उनमे से किसी का नाम नहीं पता है लेकिन आपको हो तो मैं पता लगा कर बताता हूँ आपको तुमें काम करोगे अहां बोलिये सर उस ग्रूप में किसी विद्र तुश शामिल हो जा अरे नहीं सर दरसल मुझे बहुत डर लगता है सर डरने के क्या ज़ूरत है विठेगे मैं हूना तुमारे साथ सर ये बहुत बड़ा मैटर है न सर फिक्र मत कर बच्चे मैं तुमारा पूरी तरह से ख्याव रखूँगा क्यों मुझ पर विश्वास नहीं है क्या जी है न सर आप कह रहे हैं इसलिए हा कह देता हूँ करो काम उनके साथ करो और वफादार मेरा बंड कर ला हो बास जैसा चाहते थे वैसा ही हुआ मेरी खोपड़ी में तो कुछ नहीं गुस रहा है तु मुझे शौक दे रहा है लगता है आज एक कौटर जादा पीनी पड़ेगी मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है तू क्या कर रहा है तुझे समझ रहा है न तो ठीक है